नमस्कार। रालोद सपा और आजाद समाज पार्टी गठबंधन ने खतौली सीट पर शानदार जीत हासिल की है। भाजपा इस हार के कारण गुजरात फतेह का जश्न भी नहीं मना सकी। अब खतौली में रालोद की ओर से 18 दिसंबर को भाईचारा सम्मेलन आयोजित किया जा रहा है, जिसे रालोद मुखिया जयंत चौधरी और आजाद समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चंद्रशेखर आजाद संबोधित करेंगे। एक तरह से खतौली की जनता का आभार व्यक्त किया जाएगा, साथ ही गठबंधन की एकता का संदेश भी दिया जाएगा, क्योंकि जल्द ही नगर निकाय चुनाव की तारीखों का ऐलान भी होना है। भाईचारा सम्मेलन की तैयारी में रालोद के पदाधिकारी जुटे हुए हैं और इस संबंध में रालोद मुजफ्फरनगर कार्यालय पर बैठक भी हो चुकी है। इस सम्मेलन में सपा के नेता भी हिस्सा लेंगे। दरअसल खतौली जीत के बाद से जयंत चौधरी में और अधिक ऊर्जा का संचार हुआ है, क्योंकि अब रालोद के विधायकों की संख्या आठ से बढ़कर नौ हो गई है, जबकि 2017 में एक सीट रालोद को मिली थी और विधायक छपरौली कुछ समय बाद ही भाजपा में शामिल हो गए थे। लेकिन सपा से गठबंधन का जयंत चौधरी को 2022 में काफी सियासी लाभ हुआ है। अब राज्यसभा में भी जयंत चौधरी रालोद का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं।